उन्नीस सौ इक्यानवे में वहाँ पर विभाजन हुआ, वहाँ पर एकदम वो एक देश बढ़कर पंद्रह देशों में आ गए।
जी।
तो फिर पूरी दुनिया में ऐसा था जो अब रशियन फेडरेशन का पूरी दुनिया में कोई स्थान नहीं रहेगा, क्योंकि वो बहुत एकदम ही हर तरीके से चूर चूर हो गया था और एक उनका जो माइंडसेट था वो बहुत ही डिप्रेस्ड मोड में थे।
नमस्कार, मैं हूं अजीत कुमार, द Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे साथ एक खास मेहमान हैं जिन्होंने एक डिप्लोमेट के तौर पर देश के लिए अहम भूमिका निभाई। हम स्वागत करते हैं Ashok Sajjanhar जी का। सर, स्वागत है द Academy में।
बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
सर, सबसे पहले सवाल तो हमारा यही होगा आपसे कि आपका जन्म कहाँ हुआ और परवरिश किस तरह के माहौल में हुआ?
देखिए, जन्म हुआ रुड़की में और ये बिल्कुल ही जब भारत का विभाजन हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो हमारे जो वहाँ से जो अब पाकिस्तान है वहाँ पर पेशावर, कोहाट, उधर से हमारे जो पेरेंट्स थे वो वहाँ से आए और रुड़की में उन्होंने अपना काम शुरू किया, बिज़नेस शुरू किया। तो वहीं पर जन्म हुआ उन्नीस सौ बावन के सन में, तो बिल्कुल ही आज़ादी के बिल्कुल बाद में हम आज़ाद भारत की पैदाइश हैं। जी।
और घर का माहौल कैसा था सर?
घर का माहौल कुछ समय तो वहाँ पर रुड़की में रहे, उसके बाद हमारे जो पेरेंट्स थे वो गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर बिजनेस में थे, तो मेरठ में आ गए। तो फिर मेरठ में रहे और घर का माहौल, it was a joint family, और जॉइंट फैमिली में वहाँ पर सभी लोग रहते थे, मिलजुल कर रहते थे।
जी।
वहाँ पर मेरठ में एक बहुत अच्छा स्कूल है, सेंट मेरीज एकेडमी, तो वहाँ पर पढ़ाई करनी शुरू की और वहाँ पर शुरू से लेकर सीनियर कैम्ब्रिज तक वहाँ पर किया।
जी।
और क्योंकि आप पूछ रहे हैं, आई कैन टेल यू जो शुरू से ही meaning I stood first in the class, हर एक उसमें साइंस में हमारा बहुत रुचि थी, उस तरफ रुझान था। और वहाँ जब अंतिम उस समय इंडियन सीनियर कैम्ब्रिज हुआ करता था, हमारे जो पेपर्स वगैरह आते थे वो भी यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज से आया करते थे।
जी।
हमारे पेपर्स जो एग्जामिन होने के लिए, चेक होने के लिए, वो भी वहाँ पर जाते थे। And I was blessed and privileged to you know stand first in the class, stand first in you know much of India at that time. जिसे कहा जाता है five points used to be the maximum point that a person could get, और हमारे छः पॉइंट्स आए थे। So you know which was a good achievement at that time.
Sir, अब आते हैं उस दौर में जब आप एज ए प्रोफेशनल एक बैंकर के तौर पे आपकी ज़िंदगी की शुरुआत होती है, तो ऐसा क्या टर्निंग पॉइंट था, ऐसा क्या मोमेंट ऐसा आया कि आपने सोचा कि diplomacy में आपको जाना है?
देखिए, शुरू से रुझान तो था, शुरू से रुचि थी जो बाहर जाया जाए और दुनिया को देखा जाए, दुनिया का जो कल्चर्स हैं, सिविलाइजेशन है, उससे थोड़ा संपर्क बढ़ाया जाए और देखा जाए जो क्या हो रहा है। परंतु जब मैंने अपना कॉलेज एजुकेशन, उसके बाद मेरठ से मैं यहाँ पर कॉलेज के लिए दिल्ली में आ गया, सेंट स्टीफन्स कॉलेज में। वहाँ पर मैंने पढ़ाई शुरू की और फिर जब पढ़ाई ख़त्म हो गई तो उस समय ये प्रोबेशनरी ऑफिसर्स बैंक के उसमें एग्ज़ाम्स हुआ करते थे, उसमें एग्ज़ाम दिया, उसमें आ गए। तो फिर दो तीन साल तक उसमें काम किया। पर वहाँ पर जब एक बारी इमरजेंसी ख़त्म हुई तो तब ये लगा जो वहाँ पर काम करने के जो हालात थे एकदम ही बहुत ही ख़राब हो गए, क्योंकि इनडिसिप्लिन बहुत बढ़ गया। तो हमने कहा यहाँ पर अब और समय नहीं बिता सकते हैं। तो फिर ये डिसाइड किया जो ये यूपीएससी के एग्ज़ाम में अपीयर होंगे और उसमें अपीयर हुए and again by the blessings of the Almighty, तो उसमें and of course the blessings of my mother, तो हम इसमें इंडियन Foreign Service में आ गए। 78 में हमने ज्वाइन किया इसमें।
तो नाइनटीन सेवेंटी एट में सर भारतीय विदेश सेवा में आप आए, क्या मास्टर प्लान था उस वक्त सर देश को लेकर?
देखिए, मास्टर प्लान यही था जो देश के लिए कुछ काम करना है। और उस समय ये तो मालूम था जो भारत की विरासत बहुत पुरानी है, भारत की लेगेसी हेरिटेज बहुत पुराना है, चाहे हमारा कल्चर हो, सिविलाइजेशन हो, ये भी मालूम था जो अभी करीब 100-200 साल पहले तक हमारी जो अर्थव्यवस्था थी वो पूरी दुनिया की करीब 25-27 प्रतिशत थी, और अभी जो हम हैं तो अब at that time we were around two percent, two and half percent, one and half percent. तो कैसे अपने देश के जो छवि है बाहर बढ़ाई जा सकती है, अच्छा किया जा सकता है और देश के लिए कुछ काम किया जा सकता है जिससे कि देश में जो पोटेंशियल है, अभी तक इतना नहीं मालूम था जो कितना पोटेंशियल है, परंतु जब प्राचीन में पुरातत्व में इतना ज़्यादा हमारी पोजीशन हुआ करती थी और हमें मालूम है जो हमारा बहुत ही गौरवशील इतिहास रहा है, तो हर क्षेत्र में, न केवल आर्थिक क्षेत्र में, परंतु हमारे यहाँ से चाहे वो साउथ ईस्ट एशिया में लोग गए या फिर अरब देशों से हमारे जो व्यापार चलता था, या हमारी फ़िलॉसफी है, हमारी सोच है, तो उसको कैसे हम पूरी दुनिया में, दुनिया के साथ बांट सके, तो ये कुछ ख्याल थे दिल में।
जी। जी। ख्याल थे उसमें।
जी।
तो सर आ, मतलब उसी ख्यालात को हम आगे जानना चाहेंगे कि जब आप पहली पोस्टिंग सर कहाँ हुई आपकी?
पहली पोस्टिंग हुई मॉस्को में।
मॉस्को में।
जी।
तो मॉस्को तो सर हमारे रिश्ते रसिया से ऑलरेडी अच्छे थे, तो वहाँ पर कुछ खास ऐसा रहा हिस्टोरिकल कुछ आपने किया? आ,
देखिए, जब हम वहाँ पर गए तो तब जैसे कहते हैं थर्ड सेक्रेटरी हैं, तृतीय सचिव के रूप में गए। वहाँ पर लैंग्वेज लर्न करना होता है और उस समय ऐसा हुआ करता था जो एक लैंग्वेज जो भी यहाँ पर भारतीय विदेश सेवा में आते थे उनको एक लैंग्वेज चुननी होती थी, क्योंकि फॉरेन लैंग्वेज के ऊपर आपको कमांड अच्छा होना चाहिए अगर आप बाहर जा रहे हैं तो।
जी। जी।
और उस समय जैसे आपने बिल्कुल ठीक कहा, सोवियत संघ के साथ हमारे संबंध बहुत ही अच्छे थे।
और मैं कहूँ उस समय सबसे महत्वपूर्ण हमारा अगर कोई सहयोगी था पूरी दुनिया में तो वो सोवियत संघ था।
जी।
किसी को नहीं मालूम था जो 10 साल बाद 12 साल बाद उसका विभाजन होने वाला है और वो चूर कर 15 देश नए देश बन जाएंगे। तो फिर ये था जो वहाँ पर जाकर दोनों देशों के संबंधों को और आगे बढ़ा सकते हैं और ये सबसे हमारी महत्वपूर्ण रिश्ता है, संबंध है, तो इसको हम और कैसे तेज़ कर सकते हैं, क्योंकि चाहे वो ट्रेड हो या वो स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन हो, पॉलिटिकल कोऑपरेशन हो या साइंटिफिक, टेक्नोलॉजिकल, हर क्षेत्र में सोवियत संघ के साथ हमारे संबंध बड़े अच्छे थे।
जी।
तो इसीलिए यही सोचा जो वहाँ पर जाएंगे और उनके साथ जो अपने संबंध हैं उसको समझेंगे और उसको आगे ले जाने का प्रयास करेंगे।
सर, शायद ऐसा, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो जवाहरलाल नेहरू कुछ इस तरह का एकेडमी की भी वहाँ सांस्कृतिक कुछ हुआ था, ऐसा कुछ?
वहाँ पर है एक जवाहरलाल नेहरू कल्चरल सेंटर है, कल्चरल सेंटर है। और मुझे बाद में जब मैं दूसरी बार वहाँ पर गया उन्नीस सौ सत्तानवे में, करीब पंद्रह सोलह साल के बाद, तो मुझे सौभाग्य मिला जो उस कल्चरल सेंटर का, जे एन सी सी जिसे कहा जाता है, उस कल्चरल सेंटर का मैं डायरेक्टर बना। और फिर कुछ समय के लिए मैं मिनिस्टर पॉलिटिकल था और शार्ज अफेयर्स भी था वहाँ पर। तो वहाँ पर काम करने का मौका मिला और वो उस समय मुझे बहुत ये संभावना हुई जो पूरी देश में अब उस समय उन्नीस सौ सत्तानवे में तो ये विभाजन हो गया था, सोवियत संघ नहीं था, रशियन फेडरेशन था, परंतु फिर भी अभी भी वो दुनिया का सबसे बड़ा देश है, करीब 17.9 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स का उसका क्षेत्रफल है।
जी।
तो उसमें आ, मुझे पूरे देश में जाने का मौका मिला और उनके साथ अपने भारत के, चाहे वो सांस्कृतिक संबंध हो या तकनीकी संबंध हो, उनको कैसे बढ़ाया जाए, उनको कैसे आगे ले जाए, वो मुझे मौका मिला उसमें करने का।
सर, दो देशों के बीच जो संबंध होते हैं, एक तो पारंपरिक संबंध होते हैं और दूसरा हितों के ऊपर बेस्ड होते हैं। लेकिन अगर मान लेते हैं हम कि दो देश के बीच अच्छे संबंध हैं और हित वाले भी हैं कुछ, लेकिन कई बार ऐसा होता है, ऐसा कुछ मोमेंट हो जाता है जिसमें तलखियाँ बढ़ जाती हैं, तो उस समय एक डिप्लोमेट के तौर पर कितना बड़ा चैलेंज होता है आप लोगों के लिए?
देखिए, चैलेंज यही होता है जो मैं मैं आपको बताऊं, जैसे आपने कहा अब उन्नीस सौ इक्यानवे में वहाँ पर विभाजन हुआ, वहाँ पर एकदम वो एक देश बढ़कर पंद्रह देशों में आ गए।
जी।
तो फिर पूरी दुनिया में ऐसा था जो अब रशियन फेडरेशन का पूरी दुनिया में कोई स्थान नहीं रहेगा, क्योंकि वो बहुत एकदम ही हर तरीके से चूर चूर हो गया था और एक उनका जो माइंडसेट था वो बहुत ही डिप्रेस्ड मोड में थे। आप समझ सकते हैं जो अगर एक देश के इतने टुकड़े हो जाएं और सारे वो जो जिनको पिछले सत्तर साल से वो समझ रहे थे जो हमारे एक देश का हिस्सा है वो अलग होकर अलग देश बन जाएं, तो उनके ऊपर कैसा वो उनके मानसिक सोच पर कैसा उसका प्रभाव पड़ेगा। तो वैसी उनके साथ बात हुई थी और हमारे यहाँ भी कहा गया था जो अब तो सोवियत संघ के साथ, अब रूस रशियन फेडरेशन के साथ कोई हमारे संबंधों को आगे ले जाने का इतना फ़ायदा नहीं है, परंतु फिर भी भारत ने ये देखा जो हम हमारा बिल्कुल ही ट्रेडिशनल दोस्त रहा है, जब भी हमें ज़रूरत पड़ी है वहाँ पर सोवियत संघ ने हमारा साथ दिया है, चाहे वो कश्मीर के मामले में हो, गोवा के मामले में हो, हमारी इकॉनमी को आगे ले जाने में।
किसी मुद्दे पर जी।
तो फिर इसमें कहा गया जो हमको अपने जो संबंध हैं, दुनिया कुछ भी कहती रहे, हमको अपने संबंध इनके साथ अच्छे रखने होंगे, अच्छे बढ़ाने होंगे।
जी।
और हम देखते हैं जो फिर उन्नीस सौ इक्यानवे के रूस से लेकर अभी आप अगर देखें 2024 के रूस में, तो एकदम ही बिल्कुल ही बदलाव आ गया है, बहुत ही अंतर हो गया है। और जो हमने वहाँ पर अपनी पॉलिसीज़, नीति वहाँ पर अपनाई, वो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद सिद्ध हुई।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
तो पूरी दुनिया जो है वो भारत की तरफ देख रही है और उम्मीद की नज़रों से देख रही है। जो अब पूरी दुनिया में इतना जो टर्मोइल है, टर्बुलेंस है, अनिश्चितता है, अगर उससे निकलना है।